अभी हम मौजूद हैं खास गलोड़ पंचायत में, जहाँ पर हम एक, एक ऐसी शख्सियत से मिलना चाहेंगे जो चलने फिरने में अक्षम हैं, फिर भी इन्होंने पिछले पाँच वर्ष जो है वो प्रधान पद का कार्यभार निभाया हुआ है। आइए हम जानते हैं संजीव शर्मा से, इस बार वो प्रधान पद के लिए प्रत्याशी उतरे हैं, किस तरह से वो अपनी कंपेनिंग कर रहे हैं, किन मुद्दों को लेकर जो है वो जनता के बीच जा रहे हैं और अपनी वोट की अपील कर रहे हैं। जानते हैं संजीव शर्मा जी से।
सबसे
संजीव शर्मा जी, आपका एच टुडे में स्वागत है।
सबसे पहले तो मैं आपका धन्यवाद करता हूँ और मैं गलोड़ खास पंचायत को सबको नमस्कार करता हूँ और लोहड़ी की शुभकामनाएँ देता हूँ। मैं लोगों के बीच जा रहा हूँ, बड़ी मुश्किलें आ रही है, कई जगह रास्ते नहीं है। पिछले पंचायत में मैं उप प्रधान रहा, पर आपको पता है कि उप प्रधान की कोई वैल्यू नहीं होती है। फिर भी मैंने फिर भी मैंने अपने जो यहाँ के लोगों से काम करवाए, पेंशन के काम करवाए, ग्राउंड वगैरह बनाए और जो कमियाँ रह गई वो मैं इस बारी खुद प्रधान लड़ खुद प्रधान का चुनाव लड़ रहा हूँ। मैं लड़ रहा हूँ युवा वर्ग युवा वर्ग के लिए कि जैसे कि युवा लोग बच्चे हमारे जो रोजगार बेरोजगार हैं, तो ये मतलब क्या करते हैं कि बेरोजगार होते हैं तो नशा, बेले बैठेंगे तो कोई नशा करते रहेंगे। तो इनके लिए मैं कह चाहता हूँ कि कहीं हर गांव में एक ग्राउंड की सुविधा हो, वहाँ जाके ये अपना मैच खेलें या दौड़ नहीं हो तो दौड़ ही लगाएं। तो इनका ध्यान जो है फिर इस नशे की दूर, जिम वगैरह, जैसे जिम वगैरह लगाने की सोच रहे हैं कि जिम लगे तो चलो यहाँ अगर सेंटर से नहीं हिमाचल गवर्नमेंट से लेंगे, अगर हिमाचल नहीं देगा तो सेंटर से लेंगे। तो मेरा लोगों से यही है कि मैं ये चाहता हूँ कि आपने मेरे को पिछली बारी भी उप प्रधान बनाया था और इस बारी प्रधान बना के देखें। मैं सबका धन्यवाद करता हूँ।
संजीव जी, आप पिछली दफ़ा जो है उप प्रधान पद पे रहे हैं, क्या क्या विकास के आयाम आपने स्थापित किए हैं?
सर, मैंने एक ग्राउंड ग्राउंड बनाया, उसको स्टेडियम बनाने का रूप दे रहा हूँ। उसके बाद मैंने नालियों के लिए पैसे लाया हूँ, जंजघरों के लिए पैसे लाया हूँ, युवक मंडल भवनों के लिए पैसे लाया हूँ, मगर अभी तक वो पड़े हैं, पैसे लगे नहीं हैं।
क्या कारण है कि आप वो पैसा नहीं लग पाया?
सर, वो प्रधान की वजह से, क्योंकि वो प्रधान के पास कोई पावर होती नहीं है। वो प्रधान की पावर होती है, अगर प्रधान चला जाए कहीं बाहर या कोई ऐसी की आ जाए कि बीमार हो जाए तो।
अभी आप प्रधान पद का चुनाव लड़ रहे हैं, क्या जो लंबित काम है क्या उनको पूरा करेंगे?
मैं सौ परसेंट, मेरे को चाहे कहीं भी जाना पड़ जाए, मेरे को जयराम ठाकुर से मिलना पड़े, चाहे अनुराग ठाकुर से मिलना पड़े, मैं इलाके के लिए कुछ भी करूंगा, अपने इलाके के विकास के लिए।
आप किस तरह से अपनी कंपेनिंग कर रहे हैं? चलने फिरने में भी आप असमर्थ हैं, फिर भी आप कैसे कर रहे हैं?
मैं सर व्हील चेयर के ऊपर जा रहा हूँ और ये युवक वर्ग जो जितने भी युवा है मेरे साथ हैं, मेरे को चार आदमी के सहारा है और मैं सारी अपनी व्हील चेयर के ऊपर हर गांव में घूमा हूँ। सिर्फ कल मैं अपना गांव लूँगा, खाली मेरा गांव बचा है बस।
बस।
स्पेशल आप युवाओं के लिए क्या क्या करेंगे?
सर, पहले तो मैं अपने बाप को बोल दिया कि ग्राउंड वगैरह जो है, बाकी जो मेरे लायक, इनके लायक कोई भी काम होगा उसके लिए मैं दिन रात इनके लिए मतलब इनका आभारी रहूँगा।
संजीव शर्मा का कहना है कि पिछली बार उन्होंने उप प्रधानी का जो पद मिला था उसको बखूबी निभाया है। उसके बाद अब ये प्रधान पद के लिए मैदान में उतरे हैं। हालांकि इनकी पंचायत में कुछ और प्रत्याशी भी इनके प्रतिद्वंदी खड़े हैं, फिर भी ये चलने फिरने में असमर्थ हैं, फिर भी अभी अपने आप को किसी हष्ट पुष्ट इंसान से कम नहीं आंक रहे हैं। ये गांव-गांव में जाकर, पंचायत घर घर में जाकर अपनी वोट के लिए अपील कर रहे हैं और विकास का दावा कर रहे हैं। एच टुडे के लिए HAMIRPUR से अशोक राणा।